प्रदेश की भजनलाल सरकार ने दूसरा बड़ा फेरबदल किया है और चालीस ias अधिकारियों का ट्रांसफर कर दिया गया है। इसमें सुबोध अग्रवाल को जलदाय विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव ए सी एस से इंदिरा गांधी पंचायती राज संस्थान के अध्यक्ष के तौर पर पोस्टिंग कर दी गई है। अभय कुमार को ए सी एस जल संस्थान और विभाग के पद पर लगाया गया है। राजफेड के एम डी संदेश नायक को सी एम के विशिष्ट सचिव के पद पर लगाया गया है। टी रविकांत को सी एम के प्रमुख सचिव का अतिरिक्त चार्ज दिया गया है। तो बड़ा प्रशासनिक फेरबदल यहां पर देखने को मिला है और जिसमें चालीस ias अधिकारी हैं जिनके तबादले यहां पर किए गए हैं और जिसमें सोलह ias को अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। सी एम भजनलाल ने बुधवार को अजमेर में विकसित भारत संकल्प यात्रा शिविर का अवलोकन किया और लाभार्थियों से बातचीत की। शिविर में लगी अलग अलग योजनाओं के स्टॉल का सी एम ने निरीक्षण किया। इस दौरान जल संसाधन मंत्री भी मौजूद रहे। सी पुष्कर में जनसभा संबोधित करते हुए सी एम ने अपराधियों को सख्त चेतावनी भी दी है। उन्होंने कहा है कि राजस्थान शक्ति और भक्ति का प्रदेश है, यहां अपराधियों की कोई जगह नहीं है।
कांग्रेस वाले कहते हैं उन्नीस पेपरों में से सत्रह पेपर लीक किए। अरे भाई, ये युवा है और युवा रोजगार के लिए पेपर देता है। युवा के मन में जो टीस थी, युवा के मन में जो उफान था, युवा जो परेशान था, हमने कहा कि हमारी सरकार आएगी, हम एस I T गठित करेंगे। और मित्रों, मैं कहना चाहता हूं, ए डी जी के नेतृत्व में हमने एस I T गठित की और उस एस I T ने काम भी प्रारंभ कर दिया। ऐसे लोग जो नकल करवाते थे और जो नकल में किसी तरह से हिस्सा लेते थे, उनका भी इंतजाम होने वाला है और उन्होंने काम प्रारंभ कर दिया है। संगठित अपराध के लिए हमने गैंगस्टर टास्क फोर्स का भी गठन किया है, जिसने अपना काम प्रारंभ किया है। जिस तरह के अपराध होते थे और अपराधी निकल जाते थे। ये राजस्थान है, ये शक्ति और भक्ति की धरती है, ये अपराध की धरती नहीं है। हम कहना चाहते हैं, या किसी भी तरह का अपराध सहन नहीं किया जाएगा।